आजादी का अम्रित महोटसम आजादी का सफर आकाश्वानी समाचार के सार्थ आज की कड़ी में हम खासी स्वतंत्रता सेनानी यू तिरोध सिंग सीएम को याद कर रही हैं जिनकी 17 जुलाई 1835 कोम्रित्ती हुई थी खासी एक शेत्र पर ब्रिटिश कबजे के खिलाफ अपनी रणनीती, वीर्ता और नियंत्रन के लिए प्रसिध यू तिरोध सिंग उग्र नेताओं में से एक थे ये युद्ध 1823 से 1823 तक लड़ा गया था उनकी पुनेति थी हर साल में घाले में राज किये अवकाश की रुप में मनाई जाती है तिरोध सिंग ने युद्ध की घोशना की और खासी पहाडियों पर नियंत्रन के लिए अंग्रेजों के विरुध लड़ाई लड़ी प्रारंभ में ब्रिटिश शासन और तिरोध सिंग एक समझोते पर पहुँचे जिसके अनुसार दुआर कहे जाने वाले दर्रे पर तिरोध सिंग का कबजा हुआ लेकिन राजा बलराम सिंग ने दुआर पर तिरोध सिंग के दावे को नामंजूर किया और अपने दावे को स्थापित करने के लिए अपनी सशस्त्र सेना के साथ आगे बढ़े जब खबर आई के अंग्रेज असम में सेनाओं को मजबूत कर रहे हैं तो तिरोध सिंग ने फिर से दरबार बुलाया और अंग्रेजों के लिए नोंग खला को खाली करने का आदेश पारित किया गया अंग्रेजों ने इस पर कोई ध्यान नहीं दिया और खासियों ने नोंखला में बृटिश सेना पर हमला कर दिया एंग्लो खासी युद्ध में खासी वीरों के पास गोला बारूद की कमी थी और उनके पास सिर्फ तलवारें ढाल धनुश और तीर थे इसलिए उन्होंने गुरिल्ला युद्ध का सहरा लिया जो लगभग चार वर्षों तक चला तिरोध सिंग को अंग्रेजों ने गोली मार दी थी इसलिए उन्हें एक गुफा में छिपना पड़ा आखिरकार उन्हें जन्वरी 1833 में अंग्रेजों ने पकड़ लिया और ढाका जेल भेज दिया सत्र जुलाई 1835 को युद्धिरोध सिंग सिंग का निधन हो गया आकाश्वानी समाचार देश के सुवीर सपूत को नमन करता है आज हम स्वतंत्रता सेनानी वीर हस्साराम पमनानी को भी याद कर रही हैं हस्साराम पमनानी की मृत्यू 17 जुलाई 1940 को हुई थी 10 अप्रेल 1889 को सिंग के रोहरी में जन में पमनानी ने 1921 में असहयोग आंदोलन के दौरान सरकारी नौकरी से इस्तिफा दे दिया और राश्ट्रिय आंदोलन में शामिल हो गये स्वतंत्रता आंदोलन में भागिदारी के लिए उन्हें कई बार जेल जाना पड़ा 1937 में पमनानी सिंध विधान सभा के लिए चुने गए जब खेत्र में सामप्रदाइक भावनाएं भड़की तो पमनानी ने घटना करम के पीछे की साजिश का परदा फाश कर दिया उपद्रवियों का दंगे शुरू करने का प्रयास नाकाम हुआ और उन्होंने वीर हसा राम पमनानी को 17 जुलाई 1940 को गोली मार दी आकाशवाणी समाचार इस महान शहीत को नमन करता है हम गांधिवादी स्वतंत्रता सेनानी किशोर ये सब को भी आज याद कर रही है जिन की मृत्यू 17 जुलाई 1930 को हुई थी महराश्ट के पालघर के निवासी किशोर गुजरात के धरसाना में सवीने अवग्या आंदोलन में सक्रे रूप से शामिल थे सत्या ग्रहियों पर पुलिस के लाठी चार्ज में वे घाहल हो गए थे पुलिस ने किशोर को प्राथमीक उपचार देने की बजाए गिरफतार कर लिया और आर्थर रोड जेल में डाल दिया वो लगभग 15 दिन जेल में बंद रहे और उसके बाद गंभीर स्थिती में जेजे अस्पताल में स्थाना अंतरित कर दिये गए इसके दो दिन बाद 17 जुलाई 1930 को उनकी मृत्य हो गई इस महान सत्या ग्रही को आकाश्वानी समाचार का नमन आज हम स्वतंतरता कारेकरता गुर्या को भी याद कर रही हैं जिन्होंने 1857 में स्वतंतरता के पहले युद्ध में भाग लिया था गुर्या को अंग्रेजों ने गिरफतार कर लिया था और अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोहों को समर्थन देने और उकसाने के लिए उन पर मुकद्मा चलाया गया उन्हें सश्रम 14 साल के कारवास की सजा सुनाई गई 17 जुलाई 1869 को अन्दमान की सेलूलर जेल के कारवास में ही उनकी मृत्ति हो गई आकाश्वानी देश के इस वीर सपूत को सलाम करता है इसके साथ ही आजादी का सफर आकाश्वानी समाचार के संग्श्रंकला का ये अंक समाप्थ हुआ मिलते है कल अगली करी में